हो रहा है अच्छा हो रहा है आगे होगा और भी अच्छा होगा तुम क्यों विर्थ चिंता करते हो तुम क्या लाए थे क्या ले जाने वाले हो यह दूसरा रास्ता है हाँ और इस रास्ते पर हमको भटकाने वाले दस बीस नहीं है सेक्डों लोग हैं रो जाते हैं और माला पकड़ा देते हैं राम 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 राधे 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 राम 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 राधे राधे बस यही करो देश तो ठीक हो जाएगा और ज व्यर्थचिंता करते हो, तुम क्या लाए थे, क्या ले जाओगे, जो हो रहा है, अच्छा हो रहा है, देश लुट रहा है, अच्छा हो रहा है, आगे लुटेगा और अच्छा होगा, वो हमको समझाते हैं, और इसी को धरम कहते हैं, इसी को धरम कहते हैं, और आजकल धरम के व्यापार करने वालों की बाड़ाई हुई है हाँ बहुत बड़ी फौज खड़ी हुई है उनकी एक आया राम की कथा कहेगा दस करोड लेके जाएगा दूसरा कृश्म की कथा कहेगा वो पंद्रे करोड लेके जाएगा और आप जैसे भोले भाले मूरख लोग डालते हैं उनके पात्रों में ले जा भाई ये बापू नहीं है डाकू है बापू नाम तो शरमाती है कहते हुए कहीं से दस करोड लूटो कहीं से बीस करोड कहीं से पच्चीस करोड और आप लोगों की मजबूरी है कि काले धनका करें क्या इनकम टैक्स वाले पकड़ते हैं तो ये बापू को देते रहते हो आप क्या करें उसका और ये बापू लोग हमें सिखाते रहते हैं जो हो रहा है अच्छा हो रहा है मैंने देखा है क्या-क्या पाखंड और नौटंकी चलता है भगवान राम की कथा कहने आते और भगवान राम की जिन्दगी के वो प्रसंग कभी नहीं सुनाते जो हम में वीरता पैदा करें जो साहस पैदा करें राम की जिन्दगी में बहुत सारा हिस्सा साहस का है वीरता का है जब चौदे वर्ष के लिए बनवास चले गए राम तो हम को सुनाई जाती है राम की जो कताना उसमें कहते है राम ने चौदे साल एक ही काम किया हाए सीते हे सीते हाए सीते हे सीते हाए सीते ये सुनाते है हम को हाँ ये ही सुनाते है निकाल के कहानी में से और मैं कहता हूं कि राम को अगर हाए सीते हे सीते हाए सीते यही करना था चौदे साल तो दूसरा विवा क्यों नहीं कर लिया सेकडो राजा तैयार थे अपनी राजकुमारियों को राम को देने के लिए वो तो कर लेते दूसरा विवा क्योंकि हाए सीते है सीते है सीते एक इस्त्री के लिए अगर वो इतने ही बिलक रहेते तड़प रहेते दूसरा विवा कर लेते तो ये सब चुप हो जाते है फिर बात नहीं करते हैं फिर मैं उनको रामाइंड में से निकाल के दिखाता हूँ देखो राम ने हे सीते हाई सीते कहा नहीं कहा ये मुझे नहीं मालूम लेकिन 14 साल वन में रहते हुए सैक्ड़ो राक्षसों का संधार किया उन्होंने मारा उनको और धर्मराजी की स्थापना कराई ये कहानी नहीं सुनाते क्योंकि इससे वीरता पैदा होती है तो राम का जो वीरत तो है वो नहीं सुनाएंगे आपको उनकी जो कमजोरियां है वो सुनाते हैं आपको और राम का था जब वरनन की जाती है तो मंच में बैठके आहा कैसे आंसू ढलल ढलल आंसू निकलेंगे आपको भी रुलाएंगे खुद भी रोएंगे किस बात के लिए ओ राम को वन गमन में इतना कष्ट हो रहा है वन में इतनी तकलीफ हैं हो रही है तो राम की तकलीफों का वरनन कर रहे हैं आंसू आ रहे हैं और ये सारा वरनन एयर कंडिशन्ड मंच पर बैठ कर होता है अपने को तकलिफ नहीं होनी चाहिए राम की तकलिफों का वरनन कर एयर कंडिशन्ड मंच चाहिए एयर कंडिशन्ड घर चाहिए रहने के लिए एयर कंडिशन्ड कार चाहिए और charted plane चाहिए आने और जाने के लिए तब राम की कथा सुनाई जाएगी जो राम जिंदगी भर पैदल चलते रहे जिनोंने अपना रत भी छोड़ दिया था अयोध्या से निकलते समय वो राम ने जिंदगी भर पैदल चलके काम किया और यहाँ एर कंडिशन कारों में घूम घूम कर चार्टेड प्लेन में घूम घूम कर राम की कथा सुनाते हैं वो कथा वता नहीं है वो उद्योग है व्यापार है बिना टैक्स का और मुझे बहुत शरम है यह कहते हुए समय आने पर प्रमान से बात करूँगा कि राम कथा कहने वाले ब्लैक मनी को वाइट मनी करने के काम में लगे हुए एजेंट है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है और मुझे इससे भी बड़ी शरमाती है कहते हुए कि आप जो उनको दे रहे हैं दान के रूप में वो पैसा ब्याज पर उठा रहे हैं वो दूसरे लोगों को और आपके दिये हुए पैसे से धंदा बना रहे हैं अपना फिर ऐसे क्रश्न की कथा कहने वाले आ जाते हैं कहते हैं रादे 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 और कुछ कहोई मत रादे रादे कंस को मारा जरासंद को मारा शिशू पाल को मारा अधर्मियों को मारा ये सब थोड़े में रादे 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 बड़े में क्योंकि आपको कायर बनाना है न निर्वीरे बनाना है नपुनसक बनाना है तो वीरता की कहानी क्यों सुनानी है तो चुन चुन कर ऐसी कहानिया सुनाते हैं और मैं आपको बहुत गंभीर बात कह रहा हूँ कि ये सारे हमारे देश में जो पाखंडी लोग है ना राम और क्रश्न की कथा कहने वाले ये सरकारों के साथ मिले हुए हैं क्योंकि सरकारों ने इनको एक कान में मंत्र फूंका है तुम लोगों का ध्यान इस तरह भटकाते रहो ताकि कोई महंगाई के खिलाफ न लड़े गरीबी के खिलाफ न लड़े वेरोजगारी के खिलाफ न लड़े अत्याचार के खिलाफ न लड़े वो डूबा रहे रादे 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 राम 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 बजिसी में और समझाते रो, तुम क्या लाए थे, तुम क्या ले जाओगे, क्यों विर्थ चिंता करते हो, जो हो रहा है, अच्छा हो रहा है, आगे होगा, और भी अच्छा होगा, एक रास्ता ये है, अब दो रास्ते हैं अपने साम, एक रास्ता भगत सिंग का, उदम सिंग का, चंदर को दिल का दर्द बता रहा हूं सच में कह रहा हूं आप से नाम नहीं लेता मुझे ओफर आए कि तुम कहां बेकार भटक रहे हो मेरे साथ आजाओ मैंने का बापू जी क्या होगा उसमें तो कहने लगे जितना मिलता है वो डबल हो जाएगा मैं बोलना कैसे तो नहीं का तुमारी वाणी में बहुत जोर है और मेरे पास लोगों की भीड़े कठा करने का मजमा लगाने का तरीका है मैं ऐसा डमरू बजाता हूँ कि सब इकटे होते हैं और तुमारी बाणी में जोर बहुत है मिलके लूटेंगे थोड़ा तुमारा थोड़ा मेरा ऐसे खुले ओफर हैं मेरे पास और मैं कहता हूँ बापू जी माफ करो क्यों कहते हैं तुम्हें पैसे नहीं चाहिए मैंने का पैसे ही चाहिए होते तो बहुत रास्ते हैं मेरे पास यह एक बचा है पैसे ही कमाने हैं तो बहुत रास्ते हैं यह एक रास्ता थोड़ी है बहुत तरीके हैं पैसे कमा लूँ गर बना लूँ बीबी बच्चे ले आओं करोड़ पती हो जाओं दस करोड़ पती हो जाओं सो करोड़ पती हो जाओं बहुत आसान काम है ये तो थोड़ी चाला की हो तो सैकणों करोड़ बनाना बिलकुल मुश्किल नहीं है इस देश पर फिर रंत में तो वही होगा ना सैकणों करोड़ हो गए एक दिन डाइबिटीज होगी एक दिन अरथ राइटीज होगा एक दिन हरट अटेक आएगा मैं मर नहीं वाला हूँ तो मरना तो है ही वहाँ भी शायद जल्दी मरू क्योंकि जब शरीर में तामस बृती आती है ना तो जल्दी मरता है आदमी जब तक सात्विक रहता है तब तक थोड़ा दम रहता है तो तामस बृती आईगी मरना मुझे वहाँ भी है तो क्यों ना इस रास्ते पे चल के मरू जहां सात्युक बृती भी है मरना है ये तो पक्काई है जिंदा तो कोई रहेगा ने तो भगत सिंग का रास्ता क्या बुरा उदम सिंग का रास्ता क्या बुरा चंदर शेखर का रास्ता क्या बुरा कुछ करके मरो ना मरेंगे ये सब भी सादू संद पाखंडी राम की कता सुनाते सुनाते हरटटेक आएगा मरेंगे वो भी डाइबिटी सब को हो रखी है मैंने देखा है नजदीक से जाके सब इंसुलिन लगाते हैं खाते हैं गोलिया अपनी डाइबिटीस नहीं मिटा पाते हैं दूसरों को उबदेश देते पिरते हैं